यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे उनमें से एक छे साल का था और एक दस साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्ते बिल्कुल छोले के जय और बीरू जैसे मिशा साथ साथ रहते साथ साथ खेलते साथ खाते पीते साथ साथ नाते दोते एक दिन वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला वो एक मुए में गिर गया गिर गया और जोर जो से चीखने चिताने लग गया तो जो उसको दैरना नहीं आता अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा सा छे साल का, उसने अपने आसपास में देखा, और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं देखा जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे जिसके एक रसी बंदी हुई थी उसने एक सेकंड भी बेस नहीं किया उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैट दिया और अपने दोस्त को बोला के पकड़ ले इसको उसके दोस्त ने पकड़ा और वो अपनी पूरी ताहत लगा करके पागलों की तरह उसको खीचने लगा खीचता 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 अपनी पूरी जान लगाए चोटे से बच्चे ने छे साल के और दस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था खीचता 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 और तब तक नहीं रुका ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घर वालों को बताया बाकी गाउं वालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउं वालों ने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाउं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाउं के सबसे समझदार मुज़ूर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई ना कोई बात होगी कोई ना कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए और जा करके बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता हूँ उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गरके कुए में फैका उसके दोस्ने बाल्टी को पकड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस्त को बचा लिया तो आपको बता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाउंवाले उनकी शकल देख रहें फिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर पाया सवाल ये है कि वो ये क्यों कर पाया कि उसके अंदर इतनी ताकत कहां से आई है हम बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता कोई नहीं यहां तक कि वो खुद भी नहीं को खुद भी नहीं